नमस्कार दोस्तो, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूठीव चेनल में, दोस्तो, चीनी तो हर किसी के घर में होता है, चीनी का स्वाध मीठा होता है, मीठा अपने आप में ही अपने अंदर एक आकर्षन सक्ती रखती है मीठी चीजों का प्रयोग आकर्षन सक्तियों को बढ़ाने के लिए तंतर सास्तर में भी क्या जाता है वहीं जोति सास्तर में भी इसका भरपूर मातर में प्रयोग किया जाता है अक्सर आपने देखा होगा कि जब भी हम कभी घर में पूजा पाठ आधी करवाते हैं तो मीटी चीज जैसे कि चीनी, गुड, शक्कर, शहद, आधी का प्रयोग हम अवश्य करते हैं तो आधकी वीडियो में हम बताएंगे कि चीनी के अंदर आखिर ऐसी क्या चीज रखें कि आपके घर में धनकी आकरसंता हमेशा बनी रहे, आपकी खुशियों को कभी भी नजर ना लगे और आप और आपके परिवार के सभी सदस्यों के बीच में एक दोस्तो इस दुनिया में जितनी भी चीजे हैं वे अपने आप में ही बेहत खास विचमतकारी हैं इसलिए तो जोती से उपायों में घर की रसोई में से या फिर बाजार में आसानी से मिलने वाली चीजों के दुवारा ही उपाय करने को बताए जाते हैं क्योंकि वे छोटी चीजें भी अपने आप में बेहत खास विचमतकारी होती हैं दोस्तो अगर आपके जीवन में धनकी बहुती जादा हानी होती है और धन कमानी की मनों कामना आपके मन में जियों की तियों है तो आप वीडियो में जो हम आपको उपाय बता रहे हैं इस उपाय को एक बार माना जाता है, शुक्र ग्रह, जीवन में बहुतिक सुख सुविदाओं को दिलवाने वाला ग्रह होता है, शुक्र ग्रह, एक चमकीला ग्रह होता है, जीवन में जब भी कभी आपको खुसियां, यानि की बहुतिक सुख चाहिए, बहुतिक सुख यानि की घर, मकान, वाहन, प तो आपको शुक्ने कुंडली में शुक्र ग्रह को मुझबूत करना होता है. जीवन में जब शुक्र ग्रह की किरपा प्राप्त होती है, तो जीवन के सभी परकार के कष्ट मिठ जाते हैं. अब ऐसा क्यों कहते हैं कि कष्ट मिठ जाते हैं, क्योंकि जब आपके जीवन में सभी परकार के भौतिक सुख साधनों की संपन्ता होती है, तब आपके जीवन में केबल उमंग और हरसो लास ही होता है, जी हां दोस्तों, जब आपके पास मकान, वाहन, प्रॉपर्टी, सभी परकार की सुख सोविदाय हो, जीवन साथी का बच्चों को अपने माता पिता का आशिरबाद प्राप्त हो सके, तब आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई भी मुश्किल नहीं होती है, हर प्रकार की खुशियां आपके जीवन में मिलती ही रहती है, तो चीनी का संबंध सीधा सीधा सुक्र ग्रह से होता है, इसलिए आपको आज की वीडियो में हम आपको अपके जीवन के सभी बहुतिक सुकों की प्राप्ती हो सके, इसलिए हम बताएंगे, कि आपको अपने चीनी के डबे में ऐसी कौन से चीज ला करके रख देनी है, कि आपके बरसों के पुरानी गरीबी भी मिट जाए, और आपको किव फिर भी खुसिया नहीं है, दोस्तों जब आपके कुंडली में असुप ग्रै, यानि कि जब शुकर ग्रै जब असुप परभाव देने लगे, तब आपके बाद सब कुछ होगा, लेकिन खुसिया नहीं होगी, जिया दोस्तों, ऐसा जब होता है, जब शुकर ग्रै अपने असुप की जगा असुप परभाव देने लगे, तब जीवन में होता सब कुछ है, लेकिन खुसिया नहीं होती है, इसलिए आज की वीडियो में हमको बताएंगे कि आप अपने शुकर ग्रै को किस परकार से शुप फल परदान करने के लिए ही बाद्य कर दे, कि आप अपक चीनी के डबे में अगर हम कोई खास चीज डाल दें, तो आपको जीवन भैतर होगा, शुकर ग्रै अच्छे परभाव देने लगेगा, तब ही तो कहते हैं कि जब भी कुछ अच्छा हो तो मूम मिठा कराईए, क्योंकि चीनी केवल आपके खाने पीने में मिठास नहीं गो क्योंकि आपने अकसर देखा होगा कि चीनी को हम जब भी रखते हैं, तो उसके अंदर कभी-कभी जड़ियां बन जाती है, यानि कि डेले जैसे बन जाते हैं, इससे होता यह है कि आपके सोई घर में मन नहीं लगता है, घर में से खुशियां चली जाती है, नकारतमक्ता आ तो अपके घर में लगता है कि आपके घर में लगता है कि दृषियां को किसी की नजर लग गई है, तो सबसे पहले तो आप अपने घर में जहां भी आप चीनी रखते हैं, एक ऐसे बरतन में रखिए, एर टाइट हो, यानि कि जिसमें सीलन ना हो, जिसके वाँजा से ड़ि लेना है तो रुमाल का ही कोई छोटा सा भाग क्यों ना हो या किसी भी अन्ने साफ सुतरे कपड़े का एक छोटा सा भाग आपको ले लेना है सफेज दरंग कपड़ा आपको ले लेना है इसके अंदर आपको पांच दाने चावल के डाल ले हैं जिसके अंदर शीलन ना जाए, जिसके अंदर डेलिया ना पड़े, ऐसी ची का ध्यान रखना है, और आपको बस पांच दाने चावल के उस सफेज द्रंग के कपड़े में बांध कर, चीनी के डबे में आपको डाल देना है, चावल को डाल देने के बाद, आप एक बार शुक माता लक्ष्मी का परतीक है, माता लक्ष्मी को पसंद है, साती सफेद वस्तुएं, बहुतिक सुक सादनों को बढ़ाने वाले ग्रह, शुकर ग्रह को सिवसीदा सम्मन रखती हैं, और आपने चीनी के अंदर डाला है, जिसकी बज़ा से आपके चीनी में डलिया भी नहीं पड़ेंगी, सात में आपने एक ऐसे बरतन में रखा है, जहां पर चीनी के अंदर शीलन नहीं जाएगी, तो आहर प्रकार से सुक सुविदा आपके घर में आने के सभी मार्ग आप इस के लिया को करते ही खोल देते हैं, माता लक्ष्मी को परसंद कर लेते हैं, भगवान लक्ष्मी एक बार अवश्य लिख दें, और साती इस वीडियो को लाइक करें, और शेयर करें, और चैनल को सबस्क्राइब करना ना बोलें, तो आज की इस वीडियो में किवल इतना ही, कल फिर आपसम मुलाकात होगी, एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिद्दे म कमेंट बॉक्स में लिखना ना बोलें, जै मातादी, जै मालक्षमी, हर हर महादेव, जै बजरंग बली